नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. Tejpratap Yadav पर लगे आरोपों की वजह से आरजेडी इस वक्त लगातार सवालों के घेरे में है, लेकिन अभी तक Tejpratap यादव के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है। ना तो पार्टी की तरफ से और ना ही लालू परिवार की तरफ से ही किसी ने कुछ ठोस बयान दिया है। लेकिन इसको लेकर के अब राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि उनके हाथ में कुछ भी नहीं है और इसलिए वो अभी तक कुछ नहीं कर पाए हैं। अगर उनके बस में होता तो बहुत पहले ही Tejpratap यादव के खिलाफ कार्रवाई कर चुके होते। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि अगर उनके हाथ में होता तो वो काफ़ी पहले ही Tejpratap पर एक्शन ले चुके होते। एक न्यूज़ चैनल से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि उनके हाथ में कुछ भी नहीं है। Tejpratap एक विधायक है, वो कोई सामान्य कार्यकर्ता नहीं है, वो निर्वाचित सदस्य हैं और अगर मेरे हाथ में होता तो मैं एक्शन ले लेता। आपको बता दें कि जिस राजद के युवा नेता ने Tejpratap पर पिटाई का आरोप लगाया, उसने इस पूरे वाक्य के बाद इसकी जानकारी प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह को दी थी और उन्होंने उसे आश्वासन दिया था कि इस पूरे मामले की को देखा जाएगा और इस पर कार्रवाई भी की जाएगी। इसके बाद जगदानंद सिंह की कार्यशैली पर भी सवाल उठने लगे। सवाल सीधा है कि क्या Tejpratap के सामने जगदानंद सिंह बौने साबित हो रहे हैं? ऐसे में जब उनसे सवाल हुआ कि Tejpratap यादव के खिलाफ अभी तक क्यों कार्रवाई नहीं की गई है, तो इस पर जगदानंद सिंह भी खुलकर बोले। उन्होंने बताया कि Tejpratap यादव कोई मामूली कार्यकर्ता नहीं है पार्टी के, वो एक विधायक हैं जिसे जनता ने चुना है और ऐसे में उनके खिलाफ कार्रवाई करना इतना आसान नहीं है और उनके हाथ में कुछ भी नहीं है और अगर होता तो बहुत पहले ही एक्शन ले चुके होते। आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि मैं मूक दर्शक नहीं हूँ, सब कुछ देख रहा हूँ, लेकिन मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है। जगदानंद सिंह ने कहा कि इस पूरे मामले में मैंने कार्रवाई का भरोसा भी रामराज यादव को दिया था। जब उसने मुझे फ़ोन किया तो मैंने कहा था कि घबराओ मत, जो हुआ है वो अच्छा नहीं हुआ, लेकिन पहले सारा मामला स्पष्ट हो जाना चाहिए। जगदानंद सिंह ने यह भी कहा कि किसी व्यक्ति के अच्छे बुरे आचरण की पहचान और उसके बारे में फैसला जनता करती है। Tejpratap विधायक हैं और फिलहाल ये उनके हाथ में नहीं कि वो Tejpratap पर कोई कार्रवाई करें, उनके खिलाफ कोई एक्शन ले और इसी वजह से अभी तक प्रदेश अध्यक्ष ने Tejpratap यादव के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया है। आपको बता दें कि जिस दिन राबड़ी आवास पर दावत इफ्तार बुलाई गई थी उसी दिन का ये मामला है। उस दिन आरोप लगाया गया है कि Tejpratap यादव ने रामराज यादव की पिटाई की थी, कमरे में बंद करके उन्हें नंगा करके उन्हें पीटा था और इसके बाद से रामराज यादव जो हैं वो काफ़ी नाराज़ हुए। उन्होंने इसकी शिकायत प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह से भी की और बाद में जब कार्रवाई नहीं हुई तो उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। इसके बाद Tejpratap यादव ने भी अपना इस्तीफा देने का ऐलान किया और ये पूरा प्रकरण जो है वो लगातार तूल पकड़ता जा रहा है और ऐसे में अब जगदानंद सिंह का ये बड़ा बयान आया है कि Tejpratap यादव के खिलाफ एक्शन लेना उनके हाथ में नहीं है और अगर उनके हाथ में होता हो तो बहुत पहले ही वो एक्शन ले चुके होते। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel The India Top को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो हमारे Facebook Page पर देख रहे हैं, पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।